हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपको cactus और Succulent की जानकारी दूंगा और इसे आपने गर्मियों में कैसे बचाना है, कैसे सेव करना है, उसके लिए आपको जानकारी दूंगा। दोस्तों, सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लेना, जिससे कोई भी वीडियो मैं नहीं अपलोड करूंगा आप तक मेरा नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। चलो दोस्तों, अब बात शुरू करते हैं plants के ऊपर। दोस्तों, ये आप देख सकते हो, ये मेरा हबर्थिया है, आपको दिखाता हूँ इसे मैं बाहर निकाल कर ये कैसा है। देख सकते हो, इसको मैंने ऐसे डब्बे में लगाया हुआ है वेस्ट में। इसको टोटली जो इसके लिए मैंने जो अपने मिट्टी है, सॉइल मिक्सचर है, उसमें मैंने पंद्रह परसेंट गार्डन सॉइल यूज़ की है, बाकी लीफ मोल है, पत्तों की खाद है और जो सेंडर होता है वो है, बजरी, ईंट के जो ईंट का जो पत्थर होता है उसके उसे यूज़ किया है। और आप ये भी देख सकते हो, एक ये मेरा हवर्थिया है, ये मोटे वाला है। नेक्स्ट दोस्तों अगर बात करूं, ये मेरा बनी ईयर के प्लांट है, ममलेरिया है इधर पड़ा हुआ। ममलेरिया की आप फ्लावरिंग देख सकते हो, कितनी ज़्यादा फ्लावरिंग है। इसका भी आपको बताऊंगा आप cactus पे इतनी फ्लावरिंग कैसे ले सकते हो। ये छोटे ममलेरिया पर भी आप फ्लावरिंग देख सकते हो आ रही है। और इधर इस ममलेरिया में भी स्टार्टिंग हो गई है फ्लावरिंग की, ये आप देख सकते हो। इधर देख सकते हो आप मेरे लक्ष्मी कमल, विष्णु कमल, हवर्थिया है, ये जो देसी वाला होता है। और इधर देखो आप दोस्तों, सबसे पहले आपने किस चीज़ का ख्याल रखना है अगर आप भी अपने गार्डन में cactus और Succulent ग्रो करते हो। पानी इसे उस टाइम देना है जब इसकी मिट्टी पूरी तरह सूख जाए, क्योंकि cactus और Succulent को ज़्यादा पानी नहीं चाहिए। ये डेजर्ट प्लांट होते हैं, डेजर्ट में अच्छे से ग्रो करते हैं ये, क्योंकि डेजर्ट में कई कभी-कभी इनको पंद्रह बीस दिन बाद पानी मिल जाता है। आप ये देख सकते हो पूरी तरह सूखा हुआ है ये देखो, लेकिन इसकी मिट्टी के अंदर मॉइस्चर है। इसको ग्रो करने के लिए ये मॉइस्चर काफ़ी है अच्छी तरह ग्रो करने के लिए। ज़्यादा पानी दूंगा मैं इसको, दो तीन दिन पानी दूंगा ज़्यादा ज़्यादा तो मेरा प्लांट रूट रॉट हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। ये गीला है, हमारे यहाँ बारिश हुई है, प्लांट मेरे बाहर रह गए थे कुछ, ये थोड़ी सी इसकी मिट्टी गीली है, इसको मैं अभी दस दिन और पानी नहीं दूंगा। आप इसकी ग्रोथ चेक कर सकते हो बनी ईयर की। और ममलेरिया देखो, cactus देखो, इसकी ग्रोथ कैसे आती है। आपने अपने जो भी cactus है, Succulent है, इनको हाई नाइट्रोजन वाली जो फर्टिलाइज़र होता है, खाद होती है, वो नहीं देनी।
आप इसको दस आप इसको पंद्रह दिन में एक बार डीएपी के दो चार दाने इसमें डाल सकते हो, क्योंकि इसके पोट छोटे होते हैं, पोट के हिसाब से दो तीन दाने बहुत है। और हर दस दिन बाद इसमें आप जो ये आप देख सकते हो, मैंने डाला हुआ है ग्रैनुअल, ये है सीवीड फर्टिलाइज़र। सीवीड फर्टिलाइज़र में सारे जो माइक्रो न्यूट्रिएंट होते हैं वो प्लांट को मिल जाते हैं, जिससे आपका प्लांट अच्छी तरह ग्रो करता है, अच्छे से चलता है, फ्लावरिंग आती है, ग्रो, उसकी ग्रोथ अच्छी हो जाती है। ठीक है दोस्तों, सीवीड फर्टिलाइज़र है तो आप ग्रैनुअल है तो ग्रैनुअल डाल सकते हो, अगर आपके पास लिक्विड है तो आप इसमें लिक्विड डाल सकते हो। और बात करूँ दोस्तों, आप इसको रूट डिवाइड से भी नए प्लांट बना सकते हो। जैसे ये ममलेरिया के आप देख सकते हो, ये एक इसका मदर प्लांट है, ये साइड से इसके जो plants निकल रहे हैं, पप्स निकल रहे हैं, इसको आप ऐसे अलग में ग्रो कर सकते हो। ये देख सकते हो, मैंने एक प्लांट लाया था नर्सरी से 150 का, और उसके आप देख सकते हो दो प्लांट इसमें हैं, एक इसमें है, तीन और पांच प्लांट इसमें हैं। कम से कम एक प्लांट से दस प्लांट बन गए हैं मेरे। आप भी ऐसे इसको डिवाइड ज़रूर करो, इनको डिवाइड करोगे तो ये आपके पास बचेंगे, क्योंकि ये प्लांट मेरा कभी भी ख़राब हो सकता है, रूट रॉट हो सकता है, तो मेरे पास नेक्स्ट इसके प्लांट है। हवर्थिया का भी ऐसे ही है दोस्तों, पानी इसको इसको बस आपने जो जलती धूप है उसमें नहीं रखना। जो भी आपके cactus और Succulent है, आपने इनको ऐसी जगह में रखना है जहां इसको, इनको सुबह की 11 और 12 बजे तक की धूप मिले। उसके बाद की जो धूप होती है जला देने वाली plants को, उसमें नहीं रखना। और गर्मियों के कारण आपके जो पॉटिंग मिक्स है, जो सॉइल मिक्सचर है, वो मिट्टी रोज़ जल्दी सूख जाएगी। उस मिट्टी को सूखा देखकर आप इसको रोज़ पानी मत दीजिए, एक टाइम रख लीजिए आप, एक दिन छोड़कर मॉर्निंग में इसको पानी दीजिए। जब भी आपने अपने plants को पानी देना है, उस पानी में हफ्ते बाद छः दिन आपने नॉर्मल पानी देना है, सातवें दिन जो आपने इसको पानी देना है उसमें फंगीसाइड पाउडर जैसे सैफ आता है, बविस्टन आता है, कोई भी सिस्टमेटिक फंगीसाइड है वो डालकर इसकी जड़ों में दे देना है। उससे आपके प्लांट को कोई भी पर प्रॉब्लम नहीं होगी। जड़ों में अगर कोई फंगस होगी वो भी मर जाएगी। ठीक है दोस्तों, ये थी मेरी cactus और Succulent पे एक छोटी सी वीडियो। अगर आप भी मेरे बताए गए tips पे काम करोगे तो आपके भी cactus और Succulent पर ऐसे फूल आएंगे और ऐसे अच्छे से ग्रो करेंगे ये।
चलो दोस्तों, मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। प्लीज़ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you.